इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ friends कि अगर आपको अपने Motorola के mobile फ़ोन में एक setting देख, देखने को मिला है टर्न ऑफ hotspot automatically का तो ये setting क्या होता है इससे enable disable करने से क्या होता है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर नए हैं चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ ये setting आपको मिलेगा कहाँ पर। तो देखिए सबसे पहले आपको जाना होगा अपने Motorola mobile फ़ोन के setting में। setting में जाकर ऊपर आपको यहाँ नेटवर्क एंड इंटरनेट का ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले इस पर क्लिक करना है। फिर इसमें नीचे आएंगे तो आपको यहाँ hotspot and tethering का ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ वाईफाई hotspot पर क्लिक करना है। फिर इसमें नीचे आएंगे तो आपको यहाँ एडवांस्ड का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा टर्न ऑफ hotspot automatically का। तो देखिए ये setting enable रहता है तो क्या होता है कि दोस्तों अगर आपका hotspot by default दोस्तों अपने आप दोस्तों ऑन रह जाता है तो दोस्तों अगर आपके hotspot डिवाइस से कोई भी दोस्तों वाईफाई डिवाइस कनेक्ट नहीं होगा तब दोस्तों आपका hotspot जो है अपने आप बंद हो जाएगा। दोस्तों कुछ देर के बाद आपको जो है बंद करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा जब आप इस setting को ऑन रखेंगे तो। और अगर आप यहाँ पर क्लिक करके बंद कर देंगे तो दोस्तों अगर आपका hotspot on रह जाता है तो दोस्तों आपका तो दोस्तों आपका hotspot जो है हमेशा ऑन ही रहेगा, चाहे वो किसी डिवाइस से कनेक्ट हो या फिर ना हो। लेकिन अगर आप इस setting को ऑन रखेंगे तो अगर आपका तो तो अगर आपका hotspot by default किसी कारण से ऑन रह जाता है तो दोस्तों वो जो है कुछ देर के बाद अपने आप बंद हो जाएगा बंद हो जाएगा अगर वो किसी भी वाईफाई डिवाइस से कनेक्ट नहीं होगा तो। इस तरीके से आप इस setting को यूज कर सकते हैं Motorola के mobile में। वीडियो पसंद आया है लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर करिएगा।